Hello friends, I am Pratibha and again welcome to teaching channel. आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो पियाजे ने जो मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी है उसी के स्टेजेस के ऊपर होने वाला है, ठीक है। इससे पहले जो है हमने पियाजे का जो मोरल डेवलपमेंट थ्योरी था उसके जो तीन एस्पेक्ट्स होते हैं उनके ऊपर हमने अपना प्रॉपर एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसे चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम जो है आई बटन पर उसे दे देंगे। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। बात करेंगे मोरल डेवलपमेंट थ्योरी जो पियाजे ने दी थी, नैतिक विकास का जो सिद्धांत पियाजे ने दिया है 1932 में, उसमें जो दो स्टेजेस उन्होंने बताया है, तो उसमें जो फर्स्ट स्टेज है वो है heteronomous morality, यानी कि परतंत्र नैतिकता, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है परतंत्र यानी कि दूसरों के हिसाब से जो नैतिकता आती है उसकी यहाँ पर बात है। सेकंड जो है वो ऑटोनोमस है, उसके ऊपर हम आगे बात करेंगे। फर्स्ट है यहाँ पे heteronomous morality, नैतिकता का ये ऐसा गुण है, यानी कि नैतिकता का यह गुण बच्चों में, यानी कि पांच से नौ साल के जो बच्चे होते हैं उनके अंदर एक गुण होता है, ठीक है, डेवलप होता है कि अंदर बाहरी तरफ से आता है, ठीक है। जो ये नैतिकता का गुण है ये पांच से नौ साल के बच्चों के अंदर बाहर की तरफ से आता है, ठीक है, मतलब इसमें दूसरों के हिसाब से नियमों को मानता है। बच्चे की यहाँ पे बात की जा रही है, वो दूसरों के हिसाब से जो है, जो भी दूसरों के रूल्स और रेगुलेशन है उसके हिसाब से वो बातों को मानता है। बच्चा इन नियमों को बदल नहीं सकता है। जैसे क्या एग्जाम्पल यहाँ पर हम लेते हैं कि बच्चा मानता है कि माता पिता, शिक्षक और भगवान ने जो नियम बनाए हैं वही सही है और वे बदले नहीं जा सकते हैं तथा ये नियम सभी को मानने पड़ेंगे, ठीक है। तो बेसिकली बच्चा क्या सोचता है कि जो नियम उसके माता पिता ने बनाए हैं या फिर उसके लिए बनाए हैं, या फिर जो टीचर उसे बोल रहा है, या फिर जो भगवान ने जो नियम बनाए हैं, गॉड ने जो नियम बनाए हैं वही नियम सही है और जो इनको नहीं फॉलो करेगा उसे सजा दी जाएगी। तो ये है heteronomous morality जो कि पांच से नौ साल के बच्चों के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट है autonomous morality, ठीक है, यहाँ पे दो morality की स्टेजेस जो है पियाजे ने दी है। तो सेकंड है ऑटोनोमस, ये है स्वतंत्र नैतिकता, यानी कि इसमें आ, क्या है, ये ऐसा गुण है बच्चों के अंदर जो कि नौ से दस साल के अंदर बच्चों में आ जाता है, ठीक है, ये स्वयं से आता है, वे अपने खुद के बनाए हुए नियमों को बनाते हैं, अर्थात बच्चा खुद से सही और गलत के फैसले लेता है और खुद जो है सही या खुद जो है सही या गलत को वो जानना चाहता है, ठीक, मतलब खुद से ही जानना चाहता है कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है। तो यहाँ पे वो दूसरों के अकॉर्डिंग नहीं चलता है, दूसरों के रूल्स और रेगुलेशंस को नहीं मानता है, यहाँ पे वो खुद के रूल्स और रेगुलेशन को मानता है और खुद से ही विचार करता है कि क्या चीज़ सही हो सकती है और क्या चीज़ नहीं। तो ये है autonomous morality. तो आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जो सब्सक्राइब करते रहें। Thank you.